haldi में समाये हैं गुण हजार। खाने के स्वाद को बढ़ाती है haldi. जीवन से समस्याएँ भगाती है haldi. नजर दोष को करती है दूर। कुंडली में बृहस्पति को करती है मजबूत। शनि मंगल की बलाओं से करती है मुक्त। haldi के तीन रंगों का रहस्य।
नमस्कार, हमारी इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ स्वाति रायना। haldi जो एक अद्भुत मसाला है, तो दूसरी तरफ चमत्कारी गुण रखने वाली औषधि भी है, जिसके प्रयोग से आप न केवल उत्तम स्वास्थ्य की प्राप्ति कर सकते हैं, बल्कि जीवन में कई तरह की समस्याओं से भी छुटकारा पा सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि haldi के तीन रंगों का रहस्य क्या है। जी हाँ, आज हम यही आपको बताएँगे कि haldi के तीन रंग कैसे आपकी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति, मंगल और शनि की दशा को भी सुधार सकते हैं। और ये सब बताने के लिए हमारे साथ मौजूद है शैलेंद्र पांडे जी। शैलेंद्र जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
तो कौन से haldi के तीन गुण हैं जो आपके जीवन में खुशियां ला सकते हैं, आपकी तमाम समस्याओं का समाधान कर सकते हैं? तो सबसे पहले इसी कड़ी में हम जानते हैं कि शैलेंद्र जी, haldi का धार्मिक महत्व क्या है? वैसे किचन में तो haldi बहुत काम देती है, बहुत स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती है, लेकिन धार्मिक महत्व क्या है?
देखिए, haldi अगर हिंदू परंपरा में हम समझना चाहें तो जो haldi का रंग होता है वो पीला होता है। पीला रंग वास्तव में शुभता का रंग होता है और हिंदू मैथोलॉजी में शुभ कार्य का मतलब पीलापन होता ही है, इसलिए haldi का सीधा संबंध हिंदू धर्म से मानना चाहिए। haldi एक विशेष प्रकार की औषधि है, जैसा कि स्वाति ने शुरुआत में ही कहा कि एक विशेष तरह की मेडिसिन है जिसका हम मसाले में इस्तेमाल करते हैं। इसके अंदर दैवीय गुण होते हैं, कैसे होते हैं वो आगे बताएँगे आपको। हिंदू धर्म में haldi को शुभ और मंगल लाने वाला माना जाता है, इसलिए किसी भी शुभता का कार्य बिना haldi के हिंदू धर्म में कम से कम नहीं हो सकता। haldi की खासियत क्या है? ये खाने के स्वाद को तो बढ़ाती ही है, एक अलग तरह का फ्लेवर ले आती है, इसके साथ ही साथ जीवन का स्वाद भी बढ़ा देती है, जीवन में संपन्नता भी ले आती है। मुख्य रूप से haldi जिस वजह से दुनिया में जानी जाती है, haldi विषरोधक होती है, या यूँ हम कह सकते हैं कि haldi के अंदर पॉइजनस गुण भी पाए जाते हैं, haldi के अंदर विष भी होता है, इसीलिए विष विष को काटता है, इस आधार पर यह विष का नाश कर देती है। पहली बात। दूसरी बात, ये निगेटिव एनर्जी को नष्ट करती है, उन चीजों को ठीक कर सकती है जो आपको सामान्य आँखों से नहीं दिखाई दे सकती।
haldi का प्रयोग इसीलिए हवन में भी करते हैं, औषधि में भी करते हैं, ताकि निगेटिव एनर्जी भी दूर हो और विष विष को काटता है। इस आधार पर हमारे शरीर के जो विष हैं, टॉक्सिन्स हैं, वो बाहर निकल जाते हैं।
तो haldi के गुण और अवगुण क्या है ये तो हमने जान लिया। बहुत ही महत्वपूर्ण बात आज हम कर रहे हैं haldi की, जो कि हर घर में पाई जाती है।
बिल्कुल।
लेकिन अगर ज्योतिष विद्या की बात की जाए, ज्योतिष में भी haldi का बहुत महत्व है। तो आज मेरे ख्याल से हर कोई जानना चाहता है कि ज्योतिष में haldi का क्या महत्व माना जाता है।
ज्योतिष में हर चीज का संबंध, दुनिया में जो भी चीजें हम देख पाते हैं, हर चीज का संबंध किसी न किसी ग्रह से है। haldi का जो संबंध है वो रंगों के आधार पर अलग-अलग ग्रहों से होता है। haldi कई रंगों की होती है, जैसे haldi पीले रंग की भी होती है, नारंगी रंग की भी होती है और काले रंग की भी होती है। पीली haldi मुझे लगता है शायद हम सब जानते होंगे बृहस्पति से संबंध रखती है। अब आप कहेंगे कि नारंगी haldi कहां से आ गई? जब haldi कच्ची होती है तो अदरक की तरह दिखाई देती है और उस समय उसका छिलका अगर हटाएं तो haldi का जो अंदर से रंग निकल कर आएगा वो ऑरेंजिश होगा, नारंगी लिए हुए होगा और वो haldi मंगल से संबंध रखती है। जो काली haldi होती है ये प्योर काली होती है, हल्की सी मटमैलेपन लिए हुए काली होती है और ये शनि से संबंध रखती है। हम जिस haldi की आज बात कर रहे हैं वो बृहस्पति वाली haldi है, पीली haldi है। ज्योतिष में बृहस्पति को मजबूत करने के लिए और बृहस्पति संबंधी समस्याओं के निवारण के लिए पीली haldi का इस्तेमाल होता है और आज से नहीं हो रहा है, प्राचीन काल से पीली haldi का इस्तेमाल किया ही जाता है बृहस्पति को मजबूत करने के लिए, बृहस्पति संबंधी समस्याओं के निवारण के लिए।
तो कौन सी haldi का रंग कौन से ग्रह से संबंधित है ये तो हम सबने जान लिया, लेकिन सामान्य जीवन में अगर बात की जाए तो haldi का जो प्रयोग होता है किस तरह हमारे जीवन में लाभकारी साबित हो सकता है?
स्वाति देखिए, एक तो जैसा कि आप लगातार कह रही हैं किचन का बहुत अच्छा मसाला है, तो डेफिनेटली वास्तविकता में किचन में तो बिल्कुल इसका इस्तेमाल करते हैं।
जी।
भोजन में संतुलित मात्रा में अगर आप haldi का इस्तेमाल करेंगे तो आप आरोग्यवान बनेंगे, आप स्वस्थ रहेंगे। शरीर में जो विष जमा हो गया है उसको निकालने के लिए haldi का इस्तेमाल भोजन में अवश्य ही होना चाहिए। इसके अलावा ज्यादा haldi खाएंगे तो लीवर खराब हो जाएगा, डाइजेशन के लिए लेने के देने पड़ जाएंगे, क्योंकि इसके अंदर विष की प्रॉपर्टी भी पाई जाती है। अगर महिलाएं भगवान सूर्य को haldi मिलाकर जल चढ़ाएं, यानी जल पीला हो जाएगा अगर उसमें haldi मिलाएं, और पीला जल अगर सूर्यदेव को रोज सुबह अर्पित करें तो विवाह की हर छोटी बड़ी बाधाएं दूर हो जाएंगी। अगर पेट की समस्या है, कैंसर की प्रॉब्लम है, यानी बृहस्पति संबंधी कोई समस्या है, इंटेस्टाइन की, लीवर की, पेट की, कैंसर की, तो haldi का दान करना भी बहुत शुभ होता है। लेकिन याद रखिए यह haldi पीली होनी चाहिए। रोज सुबह अगर आप haldi का तिलक लगाएं तो आपको वाणी की शक्ति प्राप्त होगी। अगर सर पर नहीं लगा सकते तो कम से कम कंठ पर तो जरूर ही लगाइए, इससे जबान, वाणी बहुत प्रभावशाली होगी और सात्विकता आपकी बढ़ेगी।
हम बहुत बार मंत्र का जप करते हैं, अलग-अलग मंत्रों का प्रयोग भी करते हैं। अगर हम haldi की माला से मंत्र का जप करें, खास तौर से बृहस्पति के मंत्र का जप करें या किसी ज्ञान के मंत्र का जप करें, तो अत्यधिक बुद्धिमान और ज्ञानवान हो जाएंगे। haldi की माला पहनी भी जाती है, लेकिन याद रखिए haldi की माला पहनने की सबसे बड़ी शर्त यही है कि आपको स्किन की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि haldi कभी-कभी स्किन को भी प्रभावित करती है, खराब कर देती है, नुकसान पहुंचा देती है।
haldi का लेप भी लगाते हैं कई लोग, जैसे शादियों में haldi का भी लेप लगाया जाता है, वो भी काफी गुणकारी है।
देखिए, haldi के अंदर एक विशेष रहस्यमयी गुण भी है, बताएंगे, आपके सवाल का जवाब उसी में छुपा हुआ है। और वास्तव में वो एक ऐसा गुण है जिस वजह से haldi का लेप विवाह में लगाना आवश्यक होता है।
जी, तो चलिए यहाँ पर हमने क्या गुण है, क्या अवगुण है, कैसे haldi का प्रयोग हमारे घर में लाभदायक हो सकता है, ये तो जान लिया। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात अब ग्रहों की कर लेते हैं, haldi और ग्रहों का कनेक्शन।
बिल्कुल।
बृहस्पति को अगर किसी को मजबूत करना है, बृहस्पति ग्रह को, तो haldi का प्रयोग किस तरह किया जाए?
स्वाति, वास्तविकता में हम अपने जीवन में बृहस्पति को लाना चाहते हैं। बृहस्पति का मतलब शुभता होती है, संस्कार है, ईश्वर की कृपा है, और उसको लाने के लिए ही शायद हम haldi का इतना ज्यादा इस्तेमाल करते हैं। अगर बृहस्पति को मजबूत करना है, उससे लाभ लेना है, बृहस्पति किसी ने कहा है कि कुंडली में कमजोर है, मजबूत करेंगे तो क्या करेंगे? एक गांठ वाली छोटी सी पीली haldi का टुकड़ा ले लीजिए, पूरी haldi होनी चाहिए, कहीं से टूटी हुई नहीं होगी। अब इसको पीले धागे में अच्छी तरह से बांध लीजिए ताकि ये खुले नहीं, और बांधने के बाद बाकी धागे को लटका लीजिए अपने गले में। तो haldi को धागे में, पीले धागे में बांधकर या तो दाहिने बाजू में, दाहिनी भुजा में पहन लीजिए या गले में पहन लीजिए। ऐसा करने से बृहस्पति मजबूत होगा। और आपको बता दूं, अगर आप पीला पुखराज नहीं खरीद सकते, हो सकता है अफोर्ड नहीं कर सकते हो, महंगा रत्न होता है, तो इसकी जगह पर आप यही पीली haldi पीले धागे में लपेटकर अपने गले में धारण कर लीजिए। निश्चित रूप से ये पुखराज की तरह काम करेगा और आपको इससे बहुत जल्दी फायदा होगा। लेकिन जब इसको पहने रहेंगे लगातार तो जल्दी खराब हो जाएगी, नहाएंगे तो भी खराब होगी। तो कोशिश करिए कि हर महीने में इस haldi को बदलते रहिए। बिना बहुत खर्च किए हुए, बिना बहुत सारा पैसा लगाए हुए आप बहुत सरलता से इस haldi के प्रयोग से फायदा उठा लेंगे।
लेकिन जैसे शैलेंद्र जी आपने बताया था कि haldi का विवाह से भी कनेक्शन है, और जो कन्याएं विवाह करना चाहती हैं लेकिन विवाह नहीं हो पा रहा है, उसके लिए haldi का प्रयोग कैसे किया जा सकता है?
बिल्कुल बिल्कुल। स्वाति, आपको बिल्कुल ज्योतिष आ रहा है धीरे धीरे, क्योंकि आपने कहा कि जो कन्याएं विवाह करना चाहती हैं उनके लिए कैसे प्रयोग होगा।
जी।
बात बहुत सही है, क्योंकि बृहस्पति जो होता है वो महिलाओं के विवाह का कारक होता है, पुरुषों के विवाह का कारक नहीं होता। इसलिए जिन कन्याओं को शीघ्र विवाह की आवश्यकता है वो haldi का प्रयोग कैसे करेंगी? बहुत सरल तरीका है। जब भी आप स्नान करती हैं, जल में जरा सी पिसी हुई haldi मिलाइए, बहुत सारी मत मिलाइएगा वरना पानी पीला हो जाएगा और पीले पानी से नहाने से थोड़ी और मुश्किलें हो सकती हैं। जरा सा एक चुटकी दो चुटकी आप haldi मिला दीजिए नहाने के पानी में और उससे स्नान करिए रोज। और इसी जल से आप भगवान सूर्य को अर्घ भी देंगे।
पहले पानी में haldi मिलाकर स्नान करिए, फिर पानी में haldi मिलाकर सूर्यदेव को जल चढ़ाइए और जब जल आप चढ़ा लेंगी तो आप देखेंगे कि लोटे के किनारे पर haldi लगी हुई है, थोड़ी सी लग लगी रह जाती है। इसी haldi को अपने माथे पर और अपने कंठ पर लगा लीजिए और यह प्रयोग लगातार एक महीने तक करते रहिए। जब आप बृहस्पति की तीव्रता अपने शरीर में, अपने जीवन में बढ़ाएंगी तो निश्चित रूप से आपका विवाह शीघ्र से शीघ्र हो जाएगा। और ये बहुत सरल उपाय है, खासतौर से ये गर्मियों में करना बहुत प्रभावशाली होता है, क्योंकि उस समय सूर्य की किरणें इस haldi के साथ मिलकर आपके अंदर मौजूद बृहस्पति के तत्व को मजबूत कर देते हैं।
तो शीघ्र विवाह के लिए haldi कैसे लाभदायक है ये तो हमने जान लिया। और एक और महत्वपूर्ण बात जो हर सबके मन में होती है, धन की प्राप्ति कैसे हो।
जी,
तो धन की प्राप्ति और haldi का क्या कनेक्शन है, haldi को कैसे प्रयोग किया जाए धन की प्राप्ति के लिए?
बृहस्पति को कोष का, वित्त का स्वामी समझते हैं ज्योतिष में, खजाने का मालिक है बृहस्पति। इसलिए बृहस्पति को मजबूत करके निश्चित निश्चित रूप से आपको फायदा होगा धन के मामले में। क्या करेंगे उपाय? आप थोड़ी सी haldi पिसी हुई लीजिए और जरा सा गुलाब जल इसमें मिला के इसे घोल लीजिए, एकदम स्याही की तरह लिक्विड हो जाएगा ये। अब एक सफेद कागज लीजिए और इसे उंगली haldi में डुबाकर उस कागज पर लिखिए श्रींग। श्री के बाद बिंदु लगा देंगे तो श्रींग हो जाएगा। श्रींग लिखिए और अब इस कागज को जिस पर आपने haldi से श्रींग लिखा है इसे पूजा स्थान पर रखकर धूप बत्ती दिखाकर शुद्ध कर लीजिए। अब ये एक विशेष तरह का कागज है और इसके अंदर का जादू क्या है, इस कागज को मोड़कर अपने पास रख लीजिए, धन रखने के स्थान पर, अपने पर्स में, अपने वॉलेट में इसको रखे रहिए और जब किसी भी गुरुवार को पुष्य नक्षत्र पड़े तब यह प्रयोग जरूर कर लेंगे आप। निश्चित रूप से यह प्रयोग विशेष लाभकारी होगा और इसको अपने पास रखे रहेंगे तो आपको धन का अभाव नहीं होगा। अगर गुरु पुष्य नक्षत्र लंबे समय तक नहीं आ रहा है तो किसी भी बृहस्पतिवार को इस प्रयोग को प्रातःकाल कर लीजिए और हर महीने में पुराना कागज जल में प्रवाहित कर दीजिए और नया कागज बनाकर फिर से रखते जाइए। जब तक इस कागज पर श्रींग लिखा हुआ है, आपके पर्स में पड़ा हुआ है, यकीन मानिए आपको धन का अभाव नहीं होगा।
या फिर नकारात्मक ऊर्जा की, आपने बताया था कि haldi में दोनों प्रॉपर्टीज होती हैं, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी।
और निगेटिव भी, बिल्कुल।
तो उसको ध्यान में रखते हुए नजर दोष है या फिर नकारात्मक ऊर्जा है, उसको haldi के प्रयोग से कैसे दूर किया जा सकता है?
स्वाति, ये आपके उसी सवाल का जवाब है। आपने कहा ना शादियों में haldi लगाते हैं, लड़की को भी लड़के को भी, haldi की एक बाकायदा रस्म होती है।
जी। जी।
वो इसीलिए होती है क्योंकि निगेटिव एनर्जी को नष्ट करने के लिए haldi से बेहतरीन कोई चीज ही नहीं होती। होता क्या है, शादी विवाह में लड़की का घर भी भरा होता है लोगों से, लड़के का घर भी भरा होता है। बहुत सारे लोग पता नहीं किस मन से आ रहे हैं, किस भाव से आ रहे हैं, किस सोच से आ रहे हैं, किसके मन में क्या भाव है ये हम समझ नहीं सकते। हमारे अंदर कोई इनसाइड कैमरा नहीं है। तो वो लोग तमाम पॉजिटिव निगेटिव विचार लड़के लड़की के ऊपर फेंकते रहते हैं और इसी वजह से बहुत सारी बहुओं की, बहुत सारे लड़कों की तबीयत खराब हो जाती है शादी के समय पर।
haldi लगाने का उद्देश्य यही होता है कि एक तो haldi शरीर की स्किन को चमकदार बना देती है, और जब आप haldi लगा लेती है लड़की या लड़का शादी के पहले, तो अगले 5-7 दिनों तक उसके ऊपर कोई भी निगेटिव एनर्जी असर नहीं करती है। विवाह में haldi लगाने का उद्देश्य यही है कि दूल्हा दुल्हन नजर दोष से बचे रहें। सामान्य जीवन में क्या करेंगे? सामान्य जीवन में haldi को घिसकर कटोरी में या तो अपने पास रखे रहिए, लेकिन घिसेंगे, पिसी हुई haldi इस्तेमाल नहीं करेंगे। घिसकर पहले शरीर पर लगा लीजिए और उसके बाद स्नान कर लीजिए। अगर आप ऐसा नियमित रूप से करते हैं या सप्ताह में 1 या 2 दिन भी करते हैं तो एक तो आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी और दूसरे डेली लाइफ में भी आपको नजर नहीं लगेगी।
तो ना सिर्फ शादी के पहले बल्कि आप रोज भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
नियमित रूप से आप इसका इस्तेमाल करके जो नकारात्मक शक्ति है उसको दूर कर सकते हैं।
दूर कर सकते हैं।
लेकिन अब एक और महत्वपूर्ण बात है, हम haldi के क्योंकि तमाम लाभों की बात कर रहे हैं, तो किसी को नौकरी में समस्या है, रोजगार की समस्या है, उसमें लाभ प्राप्ति के लिए तथा आकर्षण क्षमता बढ़ाने के लिए कई लोग चाहते हैं कि अट्रैक्शन उनकी बढ़े, उसको haldi के प्रयोग से कैसे पाया जा सकता है?
आपको परीक्षा देनी है, नौकरी करनी है, रोजगार में जाना है, अपनी आकर्षण क्षमता को मजबूत करेंगे तो आपकी बात से लोग प्रभावित होंगे, आपका इंपैक्ट पड़ेगा उसके ऊपर। और अगर आपका इंपैक्ट अच्छा है तो नौकरी भी चलेगी, रोजगार भी चलेगा, और अगर इंटरव्यू देने जा रहे हैं, एग्जाम देने जा रहे हैं तो अच्छा कर पाएंगे। छात्रों के लिए भी बहुत कारगर प्रयोग है ताकि वो एग्जामिनेशन में बढ़िया कर सकें। haldi, चंदन और पानी मिला के जरा सा पेस्ट बनाइए, इसे चांदी या जस्ते के पात्र में पूजा के स्थान पर रख दीजिए और भगवान का स्मरण कर लीजिए। अब रोज सुबह जब भी काम की शुरुआत करने जाते हैं, उसी haldi, चंदन और पानी का पेस्ट अपने माथे पर, यहां नहीं लगा सकते तो अपने कंठ पर लगाइए। ये एक विशेष केमिकल बन जाता है, विशेष रसायन है जो आकर्षण भी पैदा करेगा और आपको एनर्जेटिक भी बनाए रखेगा, जीवन में मधुरता बढ़ाए रखेगा। और खास तौर से अगर महिलाएं इसको लगाएं तो उनके वैवाहिक जीवन की बहुत सारी मुश्किलें दूर हो जाएंगी।
तो haldi के प्रयोगों के बारे में हमने आपको बताया और जीवन की जो छोटी-छोटी समस्याएं होती हैं ना, उसको कैसे haldi से दूर किया जा सकता है, ये हमें बताया शैलेंद्र जी ने। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो हमारी इस खास पेशकश में बस इतना ही। रुकते एक ब्रेक के लिए, आप बने रहिए हमारे साथ।